राजसान के क्रुकेटर चेतन सकारिया ने सुमवार को मुंबई के वांखडे स्टेडियम में खेले गए मैच में हवा में उड़ते हुए ऐसा हैरत अंगेस कैच पकड़ा जिसे देखकर किसी को भी यकीन नहीं हुआ दरसल आपको बता दें कि प्लाइंग सकारिया का बहतरीं कैच देखकर ट्वीटर पर लोगों ने जम कर उनकी तारीफ कर रही हैं और उनको सुपरमैन बता दिया है दरसल आपको बता दें कि पंजाब किंग्स की पारी के दोरान अठारवे ओवर की आखरी गेंद पर पंजाब के बलेबाज निकोलस पूरन ने क्रिस मौरिस की गेंद पर शॉट फाइन लैक की दिशा में शॉट मारा था लेकिन वहां फिल्डिंग कर रहे राजिस्तान रॉयल्स के सकारिया ने डाइव मार कर हवा में उड़ते हुए वो कैच लपक लिया ऐसे मैं आपको बता दें कि इस हैरत अंगेज कैच को देख कर हर कोई हैरान हो गया है लेकिन आपको बता दें कि चेतन सकारिया का कैच इतना हैरत अंगेज था कि शोशल मीडिया पर इसका वीडियो काफी तेजी से वारल हो रहा है बता दें कि शोशल मीडिया पर लोगों ने चेतन सकारिया का कैच देखकर उन्हें सूपरमैन बताया है बता दें आपको कि इस मैच में उन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए चार ओवर में 31 रन देकर तीन विकिट भी अपने नाम किये ऐसे में आपको बता दें कि संजू सेमसंग के करियर के तीसरे आईपल शतक के बावजूद भी राइस्तान रॉयल्स को बड़े स्कोर वाले रोमांच मैच में सोमवार को पंजाब किंग्स के हाथो चार रन से हार का सामना करना पड़ा पंजाब किंग्स ने 6 विकिट पर 221 रन बनाए इसके जवाब में राइस्तान रॉयल्स सिर्फ 4 रन से चूप गए बदा दें कि राइस्तान रॉयल्स ने 7 विकिट के नुकसान पर 217 रन ही बना सकी और कुछ इस तरीके से उन्होंने पहला मुकाबला गवा दिया ऐसे में देखना दिल्चस भोगा आगे आने वाले मैचों में इस खिलाडी यानी चेतन सकारिया और राइस्तान रॉयल्स का कैसा पताशन रहता है एन पी निउस रॉम की रिपोर्ट